लेकिन मैं आपको सिर्फ ये अपील करने आया हूं कि अगर अभी तक आपने K24 news and entertainment channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए।
सरोवर नगरी नैनीताल घूमने आए पर्यटकों की कार खाई में गिर गई। हादसे के वक्त कार में 7 लोग सवार थे। मामले की जानकारी मिलते ही स्थानीय पुलिस मौके पर पहुंची और रेस्क्यू कर सभी को खाई से बाहर निकाला, जिसके बाद सभी को अस्पताल में भर्ती कराया गया। सभी को डॉक्टरों ने हायर सेंटर रेफर कर दिया है, जिनमें से 2 लोगों की हालत नाजुक बनी हुई है। आदि पुरुष फिल्म इन दिनों चर्चाओं में है। फिल्म से जुड़े विवाद थमते नजर नहीं आ रहे हैं। अब अखाड़ा परिषद भी आदि पुरुष फिल्म के विरोध में उतर आया है। अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष श्री महेंद्र रविंद्र पुरी ने आदि पुरुष फिल्म के संवादों को लेकर अपनी आपत्ति दर्ज कराई है। उन्होंने भारत में आदि पुरुष फिल्म को बैन करने की मांग उठाई है। साथ ही उनका मानना है कि निर्माताओं से ज्यादा सेंसर बोर्ड इसके लिए जिम्मेदार है, क्योंकि उन्होंने इस फिल्म को पास किया है। kedarnath dham को लेकर इन दिनों कई वीडियो सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। अभी मंदिर के गर्भगृह में सोने की परत को लेकर बवाल उबाल पर ही है, तो वहीं अब एक और वीडियो वायरल हो रहा है। इसमें एक महिला गर्भगृह में पवित्र शिवलिंग पर नोट उड़ा रही है। इस वीडियो के वायरल होने के बाद बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति अध्यक्ष ने मामले की जांच के आदेश दिए हैं। श्री बद्रीनाथ केदारनाथ मंदिर समिति के अध्यक्ष अजेंद्र अजय ने एक पत्र जारी कर कहा है कि उन्होंने रुद्रप्रयाग के जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक से बात करके दोषियों के विरुद्ध अविलंब कार्रवाई करने की मांग की है। वहीं kedarnath dham के गर्भगृह में महिला द्वारा रुपए बरसाने का वीडियो वायरल होने और मंदिर समिति की ओर से दी गई तहरीर पर रुद्रप्रयाग पुलिस ने संबंधित धाराओं में मामला पंजीकृत कर मामले की विवेचना और जांच शुरू कर दी है।
kedarnath dham के गर्भगृह में एक महिला द्वारा रुपए बरसाए जाने का वीडियो वायरल हो रहा है। इसका संज्ञान लेते हुए kedarnath बद्रीनाथ मंदिर समिति ने एक तहरीर पुलिस को दी है, जिस आधार पर पुलिस द्वारा मुकदमा पंजीकृत किया गया है और विधिक कार्रवाई जो है वो की गई है। इसमें जल्द से जल्द इन्वेस्टिगेशन की जाएगी और विधिक कार्रवाई जो है वो पूर्ण की जाएगी।
सोमवार को रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह उत्तराखंड दौरे पर रहे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने देहरादून में महाजनसंपर्क अभियान के तहत आयोजित प्रबुद्ध जन सम्मेलन में प्रतिभाग किया और भारी संख्या में उपस्थित लोगों को संबोधित किया। वहीं इस दौरान कार्यक्रम में प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट, सांसद नरेश बंसल, माला राज्य लक्ष्मी शाह, पूर्व मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत सहित अन्य कई महत्वपूर्ण लोग मौजूद रहे। टिहरी के भिलंगना घाटी के गांव पिपोला खास के ग्रामीण पुनर्वास की मांग को लेकर सोमवार को जिलाधिकारी कार्यालय पहुंचे। इनमें सैकड़ों की संख्या में महिलाएं और पुरुष ने ढोल दमुए के साथ सुमन पार्क से हनुमान चौक होते हुए जिलाधिकारी कार्यालय तक पैदल मार्च निकाला। शांति प्रसाद भट्ट के नेतृत्व में ये पैदल मार्च डीएम कार्यालय पहुंचा। इसके बाद कार्यालय परिसर के बाहर सभी सांकेतिक धरने पर बैठ गए।
पूर्व नेता प्रतिपक्ष व चकराता से कांग्रेस विधायक प्रीतम सिंह की माता का सोमवार को निधन हो गया। उनके निधन से समूची कांग्रेस में शोक की लहर है। पार्टी ने इस दुखद घड़ी में अपने सभी कार्यक्रम फिलहाल स्थगित कर दिए हैं। उनके निधन पर मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने भी गहरा शोक जताया है। बता दें कि प्रीतम सिंह की माता का नाम रूपा देवी था। वो 92 वर्ष की थी। परिजनों के अनुसार आज हरिद्वार में उनका अंतिम संस्कार किया जाएगा। तो यह थी आज की फटाफट न्यूज। ऐसी ताजा तरीन खबरों के लिए हमारे YouTube channel K24 news and entertainment को सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही हमारे Facebook page K24 news and entertainment को फॉलो भी करें।
लेकिन मैं आपको सिर्फ ये अपील करने आया हूं कि अगर अभी तक आपने K24 news and entertainment channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए।